Welcome to all president, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं आज की इस क्लास में। आज की क्लास में फ्रेंड्स हम लोग बात करने वाले एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जो कि आप सभी किसी भी आगामी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो यकीन मानिए फ्रेंड्स यहाँ से बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे आप सभी के एग्जाम में। तो बात करने वाले हैं सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और राज्यपाल के बारे में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स, आप सभी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो ये आप सभी के लिए यूजफुल होने वाला है। क्वेश्चन के साथ साथ फ्रेंड्स आप सभी को एक्सप्लेनेशन भी दिया जाएगा, उसका इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहेगा, जो कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है आप सभी किसी भी एग्जाम के लिए। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और पहला क्वेश्चन क्या है देखिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन कर रहा है फ्रेंड्स कि महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं। यहाँ से बहुत बार एग्जाम में प्रश्न पूछे भी गए, अभी जो एग्जाम लिए जा रहे हैं और आगामी एग्जाम के लिए भी ये करंट अफेयर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आप सभी पेपर पेन लेकर के बैठिएगा ताकि सारे क्वेश्चन को नोट डाउन कर पाए। ठीक है, तो पहला है कि महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं। तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री की बात करें फ्रेंड्स तो वो हो जाएंगे एकनाथ शिंदे। एकनाथ शिंदे हो जाएंगे। Option number C is right answer हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लेते हैं थोड़ा सा महाराष्ट्र के बारे में, जो कि इंपॉर्टेंट हो जाता है। महाराष्ट्र की गठन की बात करें फ्रेंड्स तो 1 मई 1960 को महाराष्ट्र का गठन हुआ था। ठीक है, राजधानी की बात करें तो महाराष्ट्र का राजधानी मुंबई हो जाता है। राज्यपाल की बात करें तो राज्यपाल रमेश बैस हो जाते हैं। लोकसभा सीट की संख्या की बात करें तो 48 और राज्यसभा सीटों की संख्या 19 और विधानसभा सीटों की संख्या 288 हो जाता है। ये पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, जो कि आप सभी को बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएगा। रियली बता रहा हूँ फ्रेंड्स, यकीन मानिएगा ये जो पॉइंट एक्स्ट्रा मैं जो करवा रहा हूँ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है ना, अगले क्वेश्चन को मूव करते हैं, question number second. Question number second कर रहा है कि गोवा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है। गोवा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है पेमा खांडू, बी में है के चंद्रशेखर राव, सी में प्रमोद सावंत और डी में है नीतीश कुमार। तो गोवा के मुख्यमंत्री की बात करें तो वो हो जाते हैं Pramod Sawant. Option number C is right answer हो जाएगा प्रमोद सावंत। ठीक है फ्रेंड्स, गोवा के बारे में थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लेते हैं। तो, तो रा-, राज्य की गठन की बात करें, यानी कि गोवा राज्य का गठन कब हुआ था, तो 30 मई 1987 को हुआ था। 30 मई 1987 को इसका गठन हुआ था। राजधानी की बात करें तो पणजी हो जाता है। गोवा की राजधानी फ्रेंड्स का हो जाता है पणजी हो जाता है। राज्यपाल की बात करें तो P S Sridhar, P S, Sridhar धरन, यहाँ पर धरन है फ्रेंड्स, पिल्लई जी हो जाते हैं। ठीक है, लोकसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स दो हो जाता है, राज्यसभा सीटों की संख्या वन है, विधानसभा सीटों की संख्या कितना है, चालीस है। ठीक है, ये आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगले क्वेश्चन को और मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, तीसरे क्वेश्चन को मूव करते हैं। करें कि हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री का क्या नाम है? हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री का क्या नाम है? ऑप्शन ए में है प्रमोद सावंत, बी में है एकनाथ शिंदे, सी में है सुखविंदर सिंह सुक्खू और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री की बात करें तो वो हो जाते हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू हो जाते हैं। Option number C is right answer हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, सी इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। करें कि जो हिमाचल प्रदेश है उसका गठन 25 जनवरी 1971 को हुआ था। इसका गठन फ्रेंड्स 25 जनवरी 1971 को हुआ था। राजधानी की बात करें तो शिमला हो जाता है और धर्मशाला भी हो जाता है। शिमला फ्रेंड्स हो जाता है आप को समर के लिए और जो धर्मशाला हो जाता है विंटर के लिए हो जाता है, ठीक है ना। राज्यपाल की बात करें तो शिव प्रताप शुक्ल हो जाते हैं। हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल की बात करें तो शिव प्रताप शुक्ल जी हो जाते हैं। लोकसभा सीटों की संख्या चार है, विधानसभा सीटों की संख्या अड़सठ और राज्यसभा सीटों की संख्या तीन हो जाता है। कई बार एग्जाम में यह भी पूछा गया कि कौन से राज्य में कितने सीटों की संख्या कौन सा है, यानी पूछ देगा कि यही कि हिमाचल प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या कितना है, तो लोकसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स चार हो जाएगा, राज्यसभा सीटों की संख्या तीन और विधानसभा सीटों की संख्या सिक्सटी एट यानी कि अड़सठ हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन को मूव करते क्वेश्चन नंबर फोर। फ्रेंड्स यहाँ पर पिक्चर ना लगा पाए हम, उसके लिए सॉरी। फोर्थ नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? ऑप्शन ए में है Y S Jagan Mohan Reddy, B में है ममता बनर्जी, सी में है योगी आदित्यनाथ, डी में है पेमा खांडू। तो अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री की बात करें तो उनका नाम हो जाता है Pema Khandu. Option number D is right answer हो जाएगा पेमा खांडू। ठीक है फ्रेंड्स, बात कर लेते थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट की ओर अरुणाचल प्रदेश के बारे में। तो राज्य का जो दर्जा मिला था अरुणाचल प्रदेश को 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को, 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को अरुणाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा मिला था। राजधानी की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश का ईटानगर हो जाता है। राज्यपाल के बल्ले त्रिविक्रम परनाइक हो जाते, परनाइक, ठीक है ना, परनाइक जी हो जाते हैं।
केवल्ले, यहाँ पर दोस्तों केवल्ले है, के वल्ले, केवल्ले हो जाता है, ठीक है ना, केवल्ले हो जाता है। थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, केवल्ले। लोकसभा सीटों की संख्या दो है, राज्यसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स वन और विधानसभा सीटों की जो संख्या फ्रेंड्स सिक्सटी यानी कि साठ हो जाता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन को मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो बात करते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन की, करें कि मणिपुर के मुख्यमंत्री का क्या नाम है। मणिपुर के फ्रेंड्स मुख्यमंत्री का क्या नाम है? ऑप्शन ए में दिया हुआ है एन वीरेंद्र सिंह, बी में है के चंद्रशेखर राव, सी में है नीतीश कुमार और डी में है ममता बनर्जी। तो मणिपुर के मुख्यमंत्री की बात करें तो हो जाते हैं एन वीरेंद्र सिंह, एन वीरेंद्र सिंह हो जाते option number A friends is right answer हो जाएगा। एन वीरेंद्र सिंह इसके मुख्यमंत्री हो जाते हैं मणिपुर के। नेक्स्ट को इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। गठन की बात करें तो 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को मणिपुर का जो गठन हुआ था फ्रेंड्स पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को। राजधानी की बात करें तो इम्फाल हो जाता है, इम्फाल। मणिपुर की राजधानी क्या हो जाता है फ्रेंड्स? इम्फाल हो जाता है। राज्यपाल अनुसुईया उइके हो जाते हैं, ना कि चुईके यार, उइके, उइके हो जाते हैं, ठीक है। लोकसभा सीटों की संख्या दो, राज्यसभा सीटों की संख्या की बात करें फ्रेंड्स तो वन हो जाता है और विधानसभा सीटों की संख्या कितना हो जाता है? साठ हो जाता है, ठीक है। ये रहा मणिपुर के बारे में टोटल इंपोर्टेड GK जो कि करंट स्टैटिक्स GK जो कि आप सभी को किसी भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स सिक्स नंबर, तेलंगाना के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तेलंगाना के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो तेलंगाना के मुख्यमंत्री की बात करें तो इनका नाम हो जाता है के चंद्र Chandrashekar Rao, K Chandrashekar Rao, option number B is right answer हो जाएगा, ठीक है। इंपोर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं इसका। गठन की बात करें तो 2 जून 2014 को राजधानी हैदराबाद, राज्यपाल तमिल तमिलिसाई सुंदरराजन, लोकसभा सीटों की संख्या 17, राज्यसभा सीटों की संख्या 7 और विधानसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स 119 हो जाता है। कितना हो जाता है? 119 तमिल तेलंगाना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स सेवन नंबर क्वेश्चन का रहा है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को आप सभी जानते होंगे कि योगी आदित्यनाथ हो, नाथ हो जाते हैं। Option number B is right answer हो जाएगा योगी आदित्यनाथ। अब देख लेते हैं उत्तर प्रदेश से रिलेटेड स्टेटिक्स GK के बारे में, ठीक है ना। स्टेटिक्स GK थोड़ा सा देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट कर रहा है कि राज्य का जो दर्जा मिला था उत्तर प्रदेश को 24 जनवरी 1950 को मिला था। 24 जनवरी 1950 को इससे दर्जा मिला था राज्य का।
राजधानी की बात करें लखनऊ हो जाता है। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हो जाते हैं। लोकसभा सीटों की संख्या 80, राज्यसभा सीटों की संख्या 31 और विधानसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स 403 हो जाता है। विधानसभा सीटों की संख्या कितना हो जाता है फ्रेंड्स? 403 हो जाता है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में फ्रेंड्स आप सभी को दुधवा नेशनल पार्क हो जाता है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है ना। एट नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, करें कि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री का नाम हो जाता है Mamata Banerjee. Option number C is right answer हो जाएगा। ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री हो जाती हैं। नेक्स्ट इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। स्थापना की बात करें फ्रेंड्स तो 1 नवंबर 1956 को इसका स्थापना हुआ था। राजधानी की बात करें तो पश्चिम बंगाल का कोलकाता हो जाता है। राज्यपाल डॉक्टर सी वी आनंद बोस हो जाते हैं। डॉक्टर जो सी वी आनंद बोस हो जाते हैं, जो कि पश्चिम बंगाल के क्या हो जाते हैं फ्रेंड्स, ये राज्यपाल हो जाते हैं। लोकसभा सीटों की संख्या बयालीस, राज्यसभा सीटों की संख्या सोलह और विधानसभा सीटों की संख्या दो सौ चौरानवे हो जाता है। कितना हो जाता है फ्रेंड्स? दो सौ चौरानवे हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, राजस्थान के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राजस्थान के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? इनका जो नाम हो जाता है फ्रेंड्स हो जाता है Ashok Gehlot. Option number C is right answer हो जाएगा। Ashok Gehlot is right answer हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं राजस्थान के बारे में। तो इसका गठन हुआ था 30 मई उन्नीस सौ उनचास को। राजधानी की बात करें जयपुर, राज्यपाल कलराज मिश्रा हो जाते हैं। लोकसभा सीट 25 यानी कि 25 हो जाता है। राज्यसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स 10 और विधानसभा सीटों की संख्या 200 हो जाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन को और मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। दस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो इनका नाम हो जाता है Siddaramaiah. Siddaramaiah option number C is right answer हो जाएगा। इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं किसके बारे में, कर्नाटक के बारे में। तो कर्नाटक के इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसका गठन जो हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ था। कर्नाटक का फ्रेंड्स जो गठन हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। राजधानी की बात करें तो बेंगलुरु हो जाता है। राज्यपाल थावर चंद गहलोत हो जाते हैं। राज्यपाल थावर चंद गहलोत जी हो जाते हैं। लोकसभा सीट फ्रेंड्स 28, राज्यसभा सीट 12 और विधानसभा सीट 224 हो जाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन को मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन।
इलेवन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो इनका नाम हो जाता है Y S Jagan Mohan Reddy. Y S Jagan Mohan Reddy हो जाते हैं आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री। बात कर लेते हैं इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो जो आंध्र प्रदेश है फ्रेंड्स, उसका जो गठन हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को इसका गठन हुआ था। राजधानी की बात करें तो विशाखापत्तनम हो जाता है। राज्यपाल राज्यपाल का जो नाम हो जाता है यहाँ पर S Abdul Nazeer, S S Abdul Nazeer हो जाते हैं राज्यपाल। लोकसभा सीटों की संख्या 25, विधानसभा सीटों की संख्या 175 और राज्यसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स कितना हो जाता है, ग्यारह हो जाता है। कहाँ पर? आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह, बिहार के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? बिहार के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? बिहार के वर्तमान मुख्यमंत्री की बात करें तो हो जाते हैं Nitish Kumar. Option number C is right answer हो जाएगा नीतीश कुमार। बिहार के बारे में बात कर लेते हैं तो बिहार का स्थापना जो हुआ था फ्रेंड्स, इसका स्थापना 22 मार्च 1912 में हुआ था। राजधानी की बात करें तो पटना हो जाता है। राज्यपाल राजेंद्र वालेंकर हो जाते हैं, वालेंकर, वालेंकर, ठीक है। लोकसभा सीटों की संख्या 40, राज्यसभा सीटों की संख्या 60 और विधानसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स 243 हो जाता है। बिहार की बात करें तो ठीक है ना, बिहार के वर्तमान मुख्यमंत्री जो हो जाते हैं नीतीश कुमार जी हो जाते हैं। राज्यपाल की बात करें तो वीरेंद्र राजेंद्र वालेंकर हो जाते हैं, राजेंद्र वालेंकर हो जाते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन को मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि त्रिपुरा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? त्रिपुरा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो त्रिपुरा के मुख्यमंत्री का नाम हो जाता है Manik Saha. Option number D is right answer हो जाता है मणिक साहा। त्रिपुरा के बारे में बात कर लेते हैं इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। तो गठन त्रिपुरा का 23 जनवरी 1972 को हुआ था। राजधानी की बात करें तो अगरतला, राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य जी हो जाते हैं। लोकसभा सीटों की संख्या दो, राज्यसभा सीटों की संख्या एक और विधानसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स साठ हो जाता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन को मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि हरियाणा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? हरियाणा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो हरियाणा के मुख्यमंत्री का जो नाम हो जाता है Manohar Lal Khattar. Option number A is right answer हो जाएगा मनोहर लाल खट्टर। हरियाणा के इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात कर लेते हैं तो कह रहा है कि गठन जो हुआ था हरियाणा का एक नवंबर उन्नीस सौ छाछठ को हुआ था। एक नवंबर उन्नीस सौ छाछठ का इसका गठन हुआ था। राजधानी की बात करें तो चंडीगढ़, राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय हो जाते हैं। लोकसभा सीट 10 और राज्यसभा सीटों की संख्या 5 और विधानसभा सीटों की संख्या की बात करें तो 90 हो जाता है। ठीक है, त्रिपुरा में, सॉरी हरियाणा में। अगले क्वेश्चन को मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह नंबर क्वेश्चन का रहा है कि गुजरात के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? गुजरात के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो इनका नाम हो जाता है Bhupendra Patel. Bhupendra Patel option number C is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसका गठन 1 मई 1960 को हुआ था। राजधानी की बात करें तो गांधीनगर हो जाता है। राज्यपाल आचार्य देवव्रत हो जाते हैं। ठीक है, और गुजरात की बात करें कि गुजरात की राजधानी श्रीनगर, राज्यपाल की बात करें तो आचार्य देवव्रत हो जाते हैं। लोकसभा सीट 26 और राज्यसभा सीटों की संख्या 11 और विधानसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स एक सौ एक सौ बयालीस, बिरासी हो जाता है, एक सौ बिरासी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को और मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह। सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हो जाते हैं Shivraj Singh Chauhan. Shivraj Singh Chauhan option number C is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसका गठन एक नवंबर 1956 को हुआ था। राजधानी भोपाल हो जाता है। राज्यपाल मंगू भाई छगन भाई पटेल जी हो जाते हैं। फ्रेंड्स जो मध्य प्रदेश के जो राज्यपाल हो जाते हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल जी हो जाते हैं। लोकसभा सीटों की संख्या उनतीस, राज्यसभा सीटों की संख्या ग्यारह और विधानसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स 230 हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह नंबर। सत्रह नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि असम के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? असम के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो असम के मुख्यमंत्री हो जाते हैं Himanta Biswa Sarma. Himanta Biswa Sarma option number C is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, राज्य का जो दर्जा मिला था फ्रेंड्स असम को 26 जनवरी 1950 को। राजधानी की बात करें तो दिसपुर हो जाता है। राज्यपाल गुलाब चंद कटारिया, असम के जो राज्यपाल हो जाते हैं वो हो जाते हैं गुलाब चंद कटारिया। लोकसभा सीटों की संख्या चौदह, राज्यसभा सीटों की संख्या सात और विधानसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स 126 हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह। अठारह नंबर क्वेश्चन का रहा है कि नई दिल्ली के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो नई दिल्ली के मुख्यमंत्री का फ्रेंड्स नाम हो जाता है Arvind Kejriwal. Option number C is right answer हो जाएगा अरविंद केजरीवाल। इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं कि इस पर उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना जी हो जाते हैं। दिल्ली के जो उप राज्यपाल हो जाते हैं विनय कुमार सक्सेना, लोकसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स कितना हो जाता है? सात हो जाता है।
हम्म उन्नीस नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं कि पंजाब के नए मुख्यमंत्री का क्या नाम है? पंजाब के नए मुख्यमंत्री का फ्रेंड्स क्या नाम है? तो पंजाब के नए मुख्यमंत्री हो जाते हैं भावंत मान, भाव भगवंत मान जी हो जाते हैं, option number D. Important points कर रहा है कि गठन की बात करें पंजाब का तो एक नवंबर उन्नीस को पंजाब का गठन हुआ था। राज्यपाल की बात करें तो बनवारी लाल पुरोहित जी हो जाते हैं। लोकसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स तेरह, राज्यसभा सीटों की संख्या सात और विधानसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स एक सौ सत्रह हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्वेश्चन है बीस नंबर, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तमिलनाडु के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो इनका नाम हो जाता है मुनुवेल करुणानिधि स्टालिन जी हो जाते हैं। Option number A is right answer हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की देख लेते हैं। गठन की बात करें तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, राजधानी की बात करें तो चेन्नई, राज्यपाल की बात करें तो आर एन रावे हो जाते हैं। लोकसभा सीटों की संख्या उनतालीस, राज्यसभा सीटों की संख्या अठारह और विधानसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स दो सौ चौंतीस हो जाता है। कहाँ पर? तमिलनाडु की बात करें तो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर twenty one. Twenty one number question कर रहा है कि मेघालय के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? मेघालय के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो इनका नाम हो जाता है कोलरोड संगमा। कोलरोड संगमा हो जाते हैं। Option number D is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं इसका। स्थापना की बात करें तो एक अप्रैल 1970, राजधानी की बात करें तो शिलोंग हो जाता है। राज्यपाल फागू चौहान, लोकसभा सीटों की संख्या दो, राज्यसभा सीटों की संख्या एक और विधानसभा सीटों की संख्या फ्रेंड साठ हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन का रहा है कि पुदु पुडुचेरी के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? पुडुचेरी के मुख्यमंत्री का फ्रेंड्स क्या नाम है? तो इनका नाम हो जाता है N Rangaswamy. N Rangaswamy option number C B is right answer हो जाएगा, एन रंगास्वामी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसका स्थापना की बात करें तो एक नवंबर उन्नीस सौ चौवन को हुआ था। राजधानी पुडुचेरी हो जाता है। उपराज्यपाल तमी तमिलिसाई सौंदर्य राजन हो जाते हैं। लोकसभा सीटों की संख्या एक और राज्यसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स वन हो जाता है। ठीक है, बात करते हैं next question twenty nine number twenty three number, Uttarakhand के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री का नाम फ्रेंड्स हो जाता है Pushkar Singh Dhami. Pushkar Singh Dhami option number B is right answer हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स का है कि गठन की बात करें तो एक नवंबर और 2000 में हुआ था।
राजधानी देहरादून, लोकसभा सीटों की संख्या पाँच, राज्यसभा सीटों की संख्या तीन और विधानसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स सेवेंटी वन यानी कि इकहत्तर हो जाता है। नेक्स्ट है twenty four number question, Chandigarh के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? चंडीगढ़ के मुख्यमंत्री का फ्रेंड्स क्या नाम है? तो इनका नाम हो जाता है, चंडीगढ़ की बात करें तो इनका नाम हो जाता है सॉरी छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री का नाम है Bhupesh Baghel. Bhupesh Baghel option number B is right answer हो जाएगा। इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करते हैं, गठन की बात करें तो एक नवंबर और 2000 में इसका गठन हुआ था। एक नवंबर 2000 में इसका क्या हुआ था फ्रेंड्स, गठन हुआ था। राजधानी की बात करें तो नया जयपुर हो जाता है। राज्यपाल हो जाते हैं विश्वभूषण हरिचंदन जी हो जाते हैं। लोकसभा सीटों की संख्या ग्यारह, राज्यसभा सीटों की संख्या पाँच और विधानसभा सीटों की संख्या की बात करें तो हो जाता है नब्बे। ठीक है, विधानसभा सीटों की संख्या कितना हो जाता है, नब्बे हो जाता है। बात करते हैं ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन की ओर, केरल के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो केरल के मुख्यमंत्री का नाम हो जाता है पिनराई विजयन हो जाते हैं, पिनराई विजयन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन की ओर, कह रहा है कि इसके गठन की बात करें केरल की तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ था। राजधानी की बात करें तिरुवनंतपुरम हो जाता है। राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान जी हो जाते हैं। लोकसभा सीट बीस, राज्यसभा सीटों की संख्या नौ और विधानसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स एक सौ चालीस हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि सिक्किम के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? सिक्किम के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो सिक्किम के मुख्यमंत्री जो हो जाते हैं प्रेम सिंह तामंग, तामांग हो जाते हैं। Option number B is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। गठन की बात करें तो 16 मई 1975, राजधानी की बात करें तो गंगटोक, राज्यपाल लक्ष्मण प्रसाद आचार्य जो हो जाते हैं। लोकसभा सीट एक, राज्यसभा सीट एक, विधानसभा सीटों की संख्या बत्तीस। नेक्स्ट है friends twenty seven number question कर रहा है कि नागालैंड के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो नागालैंड के मुख्यमंत्री का नाम हो जाता है Neiphiu Rio. Neiphiu Rio option number B is right answer हो जाएगा। ठीक है, इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। कर रहा है कि नागालैंड की गठन की बात करें तो एक नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ को हुआ था, एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को। राजधानी कोहिमा हो जाता है नागालैंड का। राज्यपाल एल गणेशन, एल गणेशन जी हो जाते हैं। लोकसभा सीट एक, राज्यसभा सीट एक, विधानसभा सीट साठ हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty eight number question, Jharkhand के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? झारखंड के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो इनका नाम हो जाता है हेमंत सोरेन हो जाते हैं। Hemant Soren option number A is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है कि इसका गठन की बात करें तो 15 नवंबर 2000 में झारखंड का गठन हुआ था। ठीक है ना।
राज्यपाल की बात करें तो सीपी राधाकृष्णन जी हो जाते हैं राज्यपाल। लोकसभा सीटों की संख्या चौदह, राज्यसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स कितना हो जाता है? आठ हो जाता है। और विधानसभा सीटों की संख्या फ्रेंड्स एक सौ सैंतालीस हो जाता है, ठीक है, एक सौ सैंतालीस हो जाता है। बात करते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन, उड़ीसा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? उड़ीसा, सॉरी फ्रेंड्स, जो अभी हमने पीछे भी एक गलती हो गया हमसे कि विधानसभा सीटों की संख्या झारखंड में इक्यासी है, न कि एक सौ सैंतालीस है, ठीक है, सॉरी उसके लिए इक्यासी हो जाएगा वहाँ पर। अभी जो बताए यहाँ पर ऊपर जो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर जो एक सौ सैंतालीस लिखे हैं फ्रेंड्स, ये गलती है, यहाँ पर आप भी इक्यासी कर दीजिएगा, ठीक है ना, उसके लिए सॉरी इक्यासी हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। देख लिए इसका मिस्टेक क्या हो रहा था, ठीक है ना। उड़ीसा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है फ्रेंड्स? तो उड़ीसा के मुख्यमंत्री का नाम हो जाता है Naveen Patnaik. Option number A is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, गठन की बात करें तो एक अप्रैल 1936 को इसका गठन हुआ था। राजधानी की बात करें तो भुवनेश्वर, राज्यपाल गणेशी लाल, लोकसभा सीट 21, राज्यसभा सीट 10, विधा, विधानसभा सीट एक सौ सैंतालीस हो जाता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, तीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि मिजोरम के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो मिजोरम के मुख्यमंत्री का नाम हो जाता है Zoramthanga, Thanga option number C is right answer हो जाएगा। इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कर रहा है कि गठन की बात करें तो 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को, सॉरी सतासी को। राजधानी की बात करें तो आइजोल हो जाता है, मिजोरम का आइजोल। राज्यपाल की बात करें डॉक्टर हरि बाबू कंप कम भक्ति, सॉरी क्या है यहाँ पर देख लेते हैं, कंभ कंभपति, कंभ कंभमपति हो जाते हैं। लोकसभा सीट एक, राज्यसभा सीट एक, विधानसभा सीट चालीस हो जाता है। अब बात करेंगे फ्रेंड्स सभी केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल और लेफ्टिनेंट गवर्नर के बारे में बात करेंगे, ठीक है ना, जो कि यहाँ से भी बहुत सारे प्रश्न आप सभी के एग्जाम में पूछे जाएंगे। लद्दाख के उपराज्यपाल और लेफ्टिनेंट गवर्नर का क्या नाम है? तो उनका नाम है डीबी मिश्रा, डीवी न कि डीडी हो जाता है दोस्तों, बीडी यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों, sorry BD, BD Mishra हो जाता है। इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें, स्थापना 31 अक्टूबर 2019 में हुआ था। राजधानी की बात करें तो लेह और कारगिल हो जाता है, लद्दाख के लेह और कारगिल इसका राजधानी हो जाता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल या लेफ्टिनेंट गवर्नर का क्या नाम है? तिनका नाम हो जाता है मनोज सिन्हा, मनोज सिन्हा हो जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि केंद्र शासित प्रदेश बना 31 अक्टूबर 2019 में ये केंद्र शासित प्रदेश बना था जम्मू कश्मीर। राजधानी की बात करें तो जम, जम्मू जो हो जाता है शीतकालीन के लिए, श्रीलंका श्रीनगर हो जाता है श्रीकालीन के लिए हो जाता है, ठीक है ना।
नेक्स्ट है तैंतीस नंबर, दादरा और नगर हवेली और दमन और दीव के प्रशासक का क्या नाम है? तो यहाँ के प्रशासक का जो नाम हो जाता है फ्रेंड्स, श्री प्रफुल्ल पटेल जी हो जाते हैं, श्री प्रफुल्ल पटेल जी हो जाते हैं। चंडीगढ़ के प्रशासक की बात करें क्या नाम है, तो यहाँ के बनवारी लाल पुरोहित, बनवारी लाल पुरोहित। चंडीगढ़ की बात करें तो इसका स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छाछठ को हुआ था। चंडीगढ़ का पंजाब और हरियाणा राजधानी हो जाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट है फ्रेंड्स थर्टी फाइव नंबर, लक्षद्वीप के प्रशासक का क्या नाम है? तो लक्षद्वीप के प्रशासक का नाम हो जाता है प्रफुल्ल खोदा पटेल जी, प्रफुल्ल खोदा पटेल जी हो जाता है। Thirty seven number, thirty six number, Andaman Nicobar के उपराज्यपाल और लेफ्टिनेंट गवर्नर का क्या नाम है? तो इनका नाम हो जाता है वीरेंद्र कुमार जोशी, वीरेंद्र कुमार जोशी। इंपोर्टेंट पॉइंट से की स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ था। राजधानी की बात करें दोस्तों तो पोर्ट ब्लेयर हो जाता है। अगर आप सभी के लिए दोस्तों इतना ही आज के लिए दोस्तों, आप सभी को वीडियो कैसा लगा एंड में जरूर बताएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप सभी प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप सभी का मन हो तो, नहीं तो डिसलाइक भी कर दीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप सभी वीडियो अच्छा लगा या ख़राब लगा, दोनों आप सभी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि हमें लगा कि हाँ कैसे आखिर कंटेंट पर काम किया जाए आप सभी के लिए। अगर आप सभी को कोई भी अगर सजेशन देना चाहते हैं तो आप सभी दे सकते हैं कि हम किस टॉपिक पर वीडियो बनाएं ताकि आप सभी लोग बेहतर हो सके आगामी एग्जाम के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, कमेंट्स कर, चैनल सब्सक्राइब कर, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स। जय हिंद, जय भारत।